हेलो दोस्तों, मैं हूं ज्ञान और आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी ट्रिक दोस्तों कि अगर आप जो है Threads ऐप को यूज करते हैं, अभी जो है न्यू ऐप है गाइस, जिसको अगर आप यूज करते हैं उसमें जो है अगर आप reels को अपलोड करना चाहते हैं, पोस्ट करना चाहते हैं तो Threads ऐप में reels को कैसे अपलोड कर सकते हैं, कैसे पोस्ट कर सकते हैं। तो video को कम्प्लीटली जरूर देखें, video को एंड तक जरूर देखें। अगर video अच्छी लगे video को like कर देना, channel को subscribe कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं video को। तो सबसे पहले जो है मैं Threads ऐप को ओपन कर लेता हूँ आपके सामने। यहाँ से Threads ऐप को मैंने ओपन कर लिया एंड ओपन करने के बाद जो है अगर मैं यहाँ से जो है इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से जो है मैं इसमें जो है कुछ वर्ड लिखना चाहता हूँ तो लिख सकता हूँ, पोस्ट वोस्ट है ना। और इसमें जो है फ़ोटो का ऑप्शन आपको कहाँ से देखने को मिलेगा तो यहाँ पर जो अटैच का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इससे आप फोटो को अटैच कर सकते हैं। अगर आप जो है यहाँ पर जैसे इसमें जो है reels का आइकन नहीं आता है कि आपको reels अपलोड करना है, अगर आप कोई भी reels जैसे instagram से reels क्रिएट करते हैं उसको आपको सेव करना है गैलरी में, तो वहाँ से फिर आप उसको पोस्ट कर सकते हैं, वो मैं अभी बताऊँगा। अगर आप यहाँ पर instagram पर कोई reels को क्रिएट करते हैं, माना कि जैसे कि आप यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक करते हैं, रील पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ से कोई सी भी video को अगर आप सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि जैसे कि मैं इस reels को क्रिएट करा एंड अगर मैं इसको यहाँ से ऐड पे क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट और नेक्स्ट करने के बाद जैसे अगर मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं आता है। एडवांस सेटिंग पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं आता कि Threads में चली जाए। तो आप यहाँ से जो है Threads में जो है reels को नहीं भेज सकते। तो आपको क्या करना है कि instagram से कोई भी reels को आप क्रिएट करेंगे तो उसको आपको पहले क्या करना है, सेव करना होगा एंड सेव करने के बाद फिर वहाँ पर आपको पोस्ट करना है। पोस्ट कैसे करेंगे, जैसे कि यहाँ से सेव कर लिया आपने कोई भी reels video को एंड फिर आपको क्या करना है, Threads ऐप को ओपन करेंगे। Threads ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप फोटो पोस्ट सब कुछ कर सकते हैं। कैसे करना है, जैसे कि reels आ रही है कुछ इस तरह की आपको कर सकते हैं। अगर इसमें लाइक करना है लाइक कर सकते हैं, कमेंट करना है यहाँ से कमेंट कर सकते हैं। आपको पोस्ट करना है कैसे करें, इसके लिए आपको पोस्ट इस पर क्लिक करेंगे एंड आपको कुछ भी यहाँ पर जो भी लिखना है आप यहाँ से लिख सकते हैं। एंड लिखने के बाद यहाँ पर अटैच का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे एंड जो भी reels को आपको अपलोड करना है, जो भी reels है आपकी उसको अपलोड करना है, उसको आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं सेलेक्ट करता हूँ आपको फिर कुछ इस तरह की देखने को मिलती है। तो पहले मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ आपके सामने कोई भी reels video को। तो जैसे कि मैंने सेलेक्ट कर लिया एंड डन करा एंड ये कुछ ये reels है माना कि अब इसको जैसे इसमें वॉइस जो यहाँ से इसको अगर आप वॉइस को बंद करना चाहते हैं तो वॉइस को बंद कर सकते हैं यहाँ से, और वॉइस को ऑन रखना है तो ऑन रख सकते हैं। एंड इसमें जो दिखाया जा रहा है your follower can reply and इसको आपको पोस्ट करना है, पोस्ट पर क्लिक करेंगे, ये यहाँ से पोस्ट हो जाएगी। ये पोस्ट हो रही है, अभी देखना प्रोफाइल पर जाते हैं, ये पोस्ट हो चुकी है गाइस कुछ इस तरह से अभी पोस्ट हो रही है।
और ये पोस्ट हो चुकी है गाइज। एंड अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं थ्री डॉट पे क्लिक करके एंड यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप जो है Threads में जो है कोई भी reels वीडियो को जो है पोस्ट कर सकते हैं ऐसे। अगर video अच्छी लगी हो video को लाइक कर देना, channel को subscribe कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। Thank you watching in this video.